नमस्कार, Samachar Bundelkhand में आपका स्वागत है। मैं हूं जॉली। आइए सबसे पहले नजर डालेंगे झांसी की कुछ खास खबरों पर। राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त होने के संबंध में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आने की दूसरी वर्षगांठ 9 नवंबर 2021 को राष्ट्रभक्त संगठन एवं हिंदू जागरण मंच के तत्वाधान में धन्यवाद योगी जी हिंदू गौरव यात्रा का भव्य आयोजन किया गया। जैसा कि विदित है कि राम मंदिर निर्माण के लिए बड़ी संख्या में सनातनियों ने अपने प्राण तक न्यौछावर कर दिए थे। आज अवश्य ही उन कारसेवकों की आत्माएं अपने बलिदान पर गौरव महसूस कर रही होंगी। यह यात्रा बीकेडी से प्रारंभ होकर आतिया तालाब, खंडेराव गेट, पचकुइयां, सिंधी तिराहा, मानिक चौक, रघुनाथ जी का मंदिर, मालिनों का तिराहा, गांधी रोड, सुभाषगंज, रानी महल, मिनरवा चौराहा, सैयर गेट, गोविंद चौराहा, नारायण धर्मशाला, इलाइट चौराहा, जीवन शाह तिराहा होकर Rani Lakshmibai park gate number दो पर समाप्त हुई। पिछले सत्तर वर्षों से चल रहे अनवरत आंदोलन की परिणति के फलस्वरूप भगवान राम की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर निर्माण प्रारंभ हो चुका है, जिसका 30 परसेंट निर्माण कार्य आज तक पूर्ण हो चुका है। शेष कार्य भी तेजी से प्रगति पर है। यह राम मंदिर पर्यटन की दृष्टि से संपूर्ण विश्व में अनोखा होगा। संपूर्ण विश्व भर में हिंदू समाज के साथ ही संपूर्ण विश्व के जनमानस के लिए सबसे बड़ा आस्था का केंद्र बनने जा रहा है। यह देश की अस्मिता, अखंडता, एकता का प्रतीक साबित होगा। इस यात्रा में करीब 50 दोपहिया वाहनों के माध्यम से आम जनमानस का जनजागरण करने का कार्य किया गया। कोरोना काल में व्यापारियों पर लादे गए मुकदमे सरकार ने वापस लेने का निर्णय लिया था। इस उपलक्ष्य में अभी व्यापारियों को बताने के लिए इस यात्रा का आयोजन हुआ है। भविष्य में भी यह यात्रा आयोजित की जाती रहेगी। यात्रा में प्रमुख रूप से राजेश नायक, मनोज वर्मा, पुरुकेश अमरिया, रवि, आदित्य तिवारी, अजय, अमर, शानू, दिनेश, मनोज, मोहन, के के ठाकुर, के के पांचाल, आकाश कुशवाहा, सोनू वाल्मीकि, विक्की सोनी, कीर्ति के पचौरी, शिवम, मनीष, विकास कुशवाहा, गौरव आनंद, मोनू, रितेश लोधी, दिनेश कुशवाहा, ध्रुव कुशवाहा, अमित वर्मा, आयुष अहरवाल, सागर वंशकार, हेमंत, हरीश कुशवाहा, आकाश वर्मा, नमन एवं मीडिया प्रभारी अतुल वर्मा सहित सैकड़ों कार्यकर्ता उपस्थित रहे। झांसी से मनीष अली के साथ ब्रजेश परिहार की रिपोर्ट।
आज 9 नवंबर, आज से दो वर्ष पूर्व सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर निर्माण का निर्णय दिया था, निर्माण का। उसी संदर्भ में हिंदू गौरव यात्रा का आयोजन किया गया। साथ ही साथ इस हिंदुस्तान का गौरव बचाने में निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि योगी आदित्यनाथ जी का बहुत बड़ा योगदान है और उन्हीं की वजह से आज राम मंदिर के निर्माण का कार्य भी आज आप देख रहे होंगे 2017 से जिस तरह से दीपावली अयोध्या के अंदर मनाई गई, उसके पहले आप अयोध्या जाते थे तो आपको लगता था कि हम किसी सुनसान जगह आ गए हैं, किसी शमशान में आ गए हैं। लेकिन आज अयोध्या लग रहा है कि हाँ भगवान राम की जन्मस्थली अयोध्या है। तो लगातार हर वर्ष दिए रखने का रिकॉर्ड टूट रहा है, इस वर्ष भी नौ लाख से ऊपर दिए रखे गए हैं। और योगी जी ने जो हम लोगों ने पत्र लिखा था उसके ऊपर सारे व्यापारियों के मुकदमे भी वापस लेने का काम करा है। तो व्यापारी समाज के ओर से भी, हिंदू समाज की ओर से उनको धन्यवाद देने के रूप में यह यात्रा आज की संपन्न की गई है, जो धन्यवाद योगी जी हिंदू गौरव यात्रा के नाम से आज संपन्न हुई है। और हम प्रतिवर्ष इस यात्रा को इसी तरह से धूमधाम के साथ में निकालते रहेंगे।